हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। उम्मीद करता हूँ कि UPPCS 2022 का जिनका प्री निकल रहा है वो अपनी मेंस की तैयारी में जुट गए होंगे, और जिनकी तैयारी 2022 के लिए ठीक नहीं थी वो अब UPPCS 2023 के लिए अच्छे से लग गए होंगे। इस वीडियो में हम लोग UPPCS 2023 प्रीलिम के लिए जो भी इंपॉर्टेंट मटेरियल है, इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, उन पर चर्चा करेंगे और 2023 के लिए क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए इस पर भी कुछ बातें करेंगे। 2022 का प्रीलिम बीत गया और जिनका स्कोर कम है उनको इस पेपर से समझना चाहिए कि हमारा स्कोर ये कम किस वजह से है, हमारी तैयारी में कहाँ पे गलतियाँ हुई हैं, क्या हमने पूरा syllabus पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था। तो ये 2022 में जो भी मिस्टेक्स रही हैं आप लोगों से, वो 2023 में बिल्कुल भी रिपीट नहीं करना है। जिस पॉइंट पे भी आप कमज़ोर हैं उस पॉइंट पे काम कीजिए। बहुत सारे कैंडिडेट तो ऐसे भी हैं जिनका जीएस में बहुत अच्छा स्कोर है, पेपर वन में बहुत अच्छा स्कोर है, 85 प्लस है, 90 प्लस है, बट उनका सी सेट में कम आ रहा है, क्वालिफाई होने में दिक्कत हो रही है। एक रॉबिन सिंह करके बंदे हैं, उनका कमेंट आया था, उनका जीएस में 91 मार्क्स है और सी सेट में 26 क्वेश्चन सिर्फ सही हो रहे हैं। अब देखिए जीएस में इतना अच्छा स्कोर होने के बाद सी सेट में वो क्वालिफाई नहीं कर रहे हैं। तो सी सेट में क्वालिफाई नहीं करने की बजाय ये तो आप ही लोग समझ सकते हैं, यहाँ पे पेपर वन के साथ साथ सी सेट पेपर को भी अच्छे से करना पड़ेगा, ताकि 2023 में ये नौबत ना आए कि हमारा जीएस में बहुत अच्छा स्कोर है और हम सी सेट क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं। बट मैं यहाँ पे पूरी कोशिश करूँगा कि 2023 के लिए सी सेट में जो इस बार समस्या आई हैं, इस तरह की कोई भी समस्या ना आए। सी सेट में जितने भी तरीके के क्वेश्चंस आते हैं उन सभी प्रश्नों पर अलग-अलग वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करा दूँगा। ठीक है, तो परेशान बिल्कुल भी मत होइए, 2023 में सी सेट में आपको फेल नहीं होने दूँगा। चलिए तो यहाँ पे देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो स्टैटिक पोर्शन हम लोगों को पढ़ना पड़ता है जीएस सेक्शन में। पॉलिटी के लिए हम सभी लोग जानते हैं कि लक्ष्मीकांत एक ही बुक है जिसको फॉलो करना है, प्री में भी फॉलो करना है, मेंस में भी फॉलो करना है। जब मेंस में हमें लक्ष्मीकांत पढ़ना ही है तो आप प्री में भी लक्ष्मीकांत ही पढ़िए। यहाँ पे लक्ष्मीकांत के अलावा एक ऑल्टरनेट मैंने यहाँ पे परीक्षा वाणी लिखा हुआ है, भारतीय राज्य व्यवस्था के नाम से परीक्षा वाणी की किताब आती है। ये बेसिकली एन सी ई आर टीज़ का कंपाइलेशन ही है। जिनके पास अगर लगता है कि हमारे पास समय कम है तो वो परीक्षा वाणी को फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि परीक्षा वाणी पतली किताब है, लक्ष्मीकांत थोड़ी सी हैवी है। हैवी ज़रूर है लेकिन ये बहुत खास किताब है, बहुत इंपॉर्टेंट किताब है। ठीक है, तो सब्जेक्टिव पोर्शन आपको बुक से पढ़ना है और एमसीक्यू की प्रैक्टिस घटना चक्र पूर्वावलोकन से करेंगे। इस सब के बारे में आप लोग जानते हैं, अच्छे से परिचित हैं कि ये सेपरेट सब्जेक्ट के अलग-अलग आते हैं। और यहाँ पे लक्ष्मीकांत हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में आती है। परीक्षा वाणी इंग्लिश में नहीं आती है, ये सिर्फ हिंदी में आती है। सेकंड सब्जेक्ट है ज्योग्राफी। ज्योग्राफी में मेरे हिसाब से किसी भी टेक्स्ट बुक की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ 9 से 12 तक की एन सी ई आर टीज़ पढ़ लीजिए, आपका काम हो जाएगा। तो यहाँ पे जो लिखा है 11 की N C E R T plus परीक्षा वाणी, आप इसको स्किप करके सिर्फ 9 से 12 की एन सी ई आर टी पढ़ सकते हैं। और इन एन सी ई आर टी से आपका प्रीलिम और मेंस दोनों हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है।
अगर आप परीक्षावाणी पढ़ना ही चाहते हैं तो इसकी दो किताबें आती हैं, भारत का भूगोल के नाम से आती है और विश्व का भूगोल के नाम से आती है। इसका एक ऑल्टरनेट महेश बरनवाल साहब हैं, ये भी दोनों मीडियम में अवेलेबल है, इंग्लिश में भी है, हिंदी में भी है। और एम सी क्यूज़ घटना चक्र से प्रैक्टिस कर लीजिए। लेकिन एक बात आप लोग ज़रूर ध्यान रखना कि मेन सोर्स घटना चक्र को मत बना लेना प्री का। घटना चक्र का यूज हमें सिर्फ प्रीवियस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के लिए है। जैसे अभी 2022 का रिजल्ट आएगा प्री का, तो उसमें बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होंगे जिन्होंने अभी फर्स्ट टाइम दिया होगा और फर्स्ट टाइम में वो क्वालिफाई भी कर जाएंगे, लेकिन उनका भी ऑप्शनल तैयार नहीं होगा, उनका जीएस तैयार नहीं होगा, GS one, GS two, GS four और सारे हिंदी के पेपर अभी तैयार नहीं होंगे। तो उनके लिए ये साढ़े तीन महीने चार महीने मिलेंगे मेंस के लिए 2022 के। वो साढ़े तीन महीने में तो नहीं कर पाएंगे ना, ऑप्शनल सब्जेक्ट ही पढ़ने में दो से तीन महीना चाहिए अगर छोटा सब्जेक्ट है तब, राइटिंग प्रैक्टिस भी करनी है, इसलिए पहले सब्जेक्टिव पढ़ना है, उसके बाद फिर एम सी क्यूज़ लगाना है। ज्योग्राफी में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है मैपिंग। आपको मैप साथ में रखना है। आप दो मैप साथ में रखिए, एक टी टी के पब्लिकेशन का मैप आता है स्कूल एटलस के नाम से, और दूसरा एटलस है ऑक्सफोर्ड का। इन सब के बारे में आप लोग जानते होंगे, आप लोग रखे भी होंगे। टी टी के का जो स्कूल एटलस है इसमें पॉलिटिकल मैपिंग अच्छी है, और ऑक्सफोर्ड वाले में यहाँ पे फिजिकल अच्छा दिया हुआ है। फिजिकल यानी यहाँ पे पहाड़, नदियाँ, झील वगैरह बहुत अच्छे से दिखेगा। तो वर्ल्ड ज्योग्राफी का चैप्टर पढ़ते समय आप मैप को ज़रूर सामने रखें, अपने पास में रखें। संसाधन रिसोर्स वाला चैप्टर पढ़ रहे हैं तो आप मैप देखिए। कंट्रीज़, कैपिटल, लेक्स, रिवर्स या माउंटेन्स वगैरह का चैप्टर पढ़ रहे हैं तो आप प्लीज़ मैप साथ में रखिए और मैप पे देखते रहिए। मैपिंग अगर क्लियर हो गया तो ये समझ लीजिए कि आपका सिक्सटी परसेंट ज्योग्राफी कंप्लीट हो गया। तो आपको ज्योग्राफी में मैपिंग पे भी विशेष ध्यान देना है। मैपिंग तो आपकी अच्छी होना ही चाहिए ना, क्योंकि ज्योग्राफी का की पॉइंट है मैपिंग। जैसे इंग्लिश में की पॉइंट वोकैब का होता है, वोकेबलरी का होता है। वोकेबलरी अगर अच्छा होता है तो इंग्लिश की सारी चीज़ें आसान लगने लगती हैं। वैसे ही यहाँ पर भी सीन है ज्योग्राफी में मैपिंग के साथ। मैपिंग अच्छा है तो ज्योग्राफी आपको बहुत ईजी लगेगी। अब 2019 से पहले जो PCS का सीन था वैसा तो रहा नहीं है कि अब ऑब्जेक्टिव नहीं होता है जीएस का पेपर, अब तो सब कुछ लिखना है। तो पहले स्टैटिक पोर्शन सब्जेक्टिव मैनर में पढ़ना है, कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, उसके बाद फिर हम एमसीक्यूज़ पे जाएंगे। हाँ, इतना ज़रूर हो सकता है कि आप किसी भी सब्जेक्ट का एक चैप्टर पढ़ रहे हैं, अगर उसकी एमसीक्यू प्रैक्टिस करनी है तो आप घटना चक्र को उठा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा चैप्टर पढ़ते हैं तो आप उस चैप्टर के एमसीक्यूज़ लगा लीजिए, ऐसे करते जाइए। ठीक है, तो ये ज्योग्राफी की बात हो गई थी। साइंस के लिए आप लोगों को लूसेंट पढ़ना है, और लूसेंट जीके वाली नहीं, एक सेपरेट साइंस की लूसेंट आती है, आपको ये पढ़ना है। मैं यहाँ पे इमेजेस लगा दूंगा तो देख लेना। तो आप सब्जेक्टिव यहाँ से पढ़ लीजिए, साइंस के लूसेंट से पढ़ लीजिए, और बाकी एमसीक्यूज़ घटना चक्र से। घटना चक्र तो देखो एमसीक्यूज़ प्रैक्टिस करना ही है, हर सब्जेक्ट का पढ़ना ही पढ़ना है। और ये साइंस की जो लूसेंट है, ये सेपरेट साइंस की जो लूसेंट है, ये अच्छी किताब है, आप साइंस यहाँ से कवर कर लीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट है हिस्ट्री। हिस्ट्री तो देखो अपने आप में अथा है।
इस बार भी पेपर में देखे होंगे कि अगर 20 क्वेश्चन हिस्ट्री से आते हैं तो पाँच छः क्वेश्चन तो ऐसे रहते हैं कि वो हवाई नहीं लगते हैं। इवन जिनका ऑप्शनल सब्जेक्ट है हिस्ट्री, उनको भी दिक्कत होती है। तो हिस्ट्री को लेके ज़्यादा वजन नहीं लेना है, ठीक है। ये मान के ही चलना है कि हमें बीस में बारह से तेरह क्वेश्चन कर ही पाना है, बाकी छः सात तो हम कर ही नहीं पाएंगे, क्योंकि PCS हमेशा हिस्ट्री से ऐसे क्वेश्चन डालता है कि वो नहीं हो पाते हैं। आप पिछले सालों का ट्रेंड देखिए, कमीशन हिस्ट्री के क्वेश्चंस मुझे लगता है सबसे टफ बनाता है। पाँच छः क्वेश्चन बहुत टफ बनाता है, वो होते ही नहीं है। मेंस में हम लोगों को ओल्ड एनसीईआरटी फॉलो करना है, यहाँ पे भी प्री में भी ओल्ड एनसीईआरटी फॉलो करना है। वैसे मैंने ये सब मेंस BOOKLIST में बताया है, ओल्ड एनसीईआरटी आप लोग जानते हैं, ये एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न करके आती है। मैं यहाँ पे इमेज लगा दूंगा, देख लेना। तो यहाँ पे सब्जेक्टिव पोर्शन आपको ओल्ड एनसीईआरटी से कवर कर लेना है और बाकी एमसीक्यूज़ घटना चक्र को रट डालना है। अगर आप लोग बहुत ज़्यादा फैक्चुअल नॉलेज पे जाना चाहते हैं या फिर फैक्ट पे जाना चाहते हैं तो एक किरण पब्लिकेशन की भारतीय इतिहास के नाम से एक बुक आती है, अगर आप चाहें तो इसको ले सकते हैं। लेकिन मैं बता दूं कि इसमें फैक्ट बहुत ज़्यादा है, याद करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, दस से ग्यारह बार बारह बार पढ़ना पड़ेगा तब जाके याद होगा। तो अगर आपकी कैपेसिटी हो याद करने की तो आप ले सकते हैं, पर मेरा सजेशन तो है कि आप इसको स्किप कर दें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि हम जान ही रहे हैं कि प्री में हिस्ट्री से पाँच छः क्वेश्चन ऐसे कमीशन को देना ही देना है जो किसी से होते नहीं हैं, तो हम क्यों उतना मेहनत करें। ये मेहनत हम और कहीं लगाएंगे तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। अगर आप में याद करने की क्षमता है, आपकी मेमोरी पावर बहुत स्ट्रांग है तो आप इसको ले सकते हैं। बाकी मैं इस किताब को गलत नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है, किताब वो बहुत अच्छी है, बहुत लोग फॉलो भी करते हैं, और मेरी क्षमता भी नहीं है कि मैं किसी किताब को गलत बोलूँ, है ना। आइए नेक्स्ट है इकोनॉमी। इकोनॉमी के लिए मृणाल पटेल साहब के यहाँ पे वीडियो आपको देखना है। इनकी एक पूरी प्लेलिस्ट है जो यूपीएससी और UPPCS के लिए, मतलब जो भी स्टेट के PCS है उनके लिए रामबाण है, इकोनॉमी के लिए रामबाण है। मुख्य परीक्षा के लिए जो BOOKLIST बताया था उसमें भी मैंने इसको दिखाया था आपको, मैं उसी क्लिप को यहाँ पे मर्ज कर दूंगा, ठीक है। तो यही प्री के लिए काम करेगा और यही मेंस के लिए काम करेगा।
देखिए सबसे पहले आपको यूट्यूब पे जाना है और सर्च बार में जाना है और यहाँ पे सर्च बार में आपको मृणाल लेक्चर ऑन इकोनॉमी लिखना है। देखिए लिख के आ भी गया, मैंने इस पर क्लिक कर दिया और आपको यहाँ पे economy lecture for UPSC general studies 85 video का ये पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है। आप इन 85 वीडियो से इकोनॉमी बहुत अच्छी तरीके से सीख जाएंगे, बेसिक्स बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। आप लोग उनके चैनल पे भी क्लिक करके प्लेलिस्ट में जाके भी सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे आप नीचे की तरफ आएंगे तो आपको मिल जाएंगे 85 वीडियो का यहाँ पे प्लेलिस्ट है। देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है ये वाला column, economy lectures for UPSC general studies. इन्हीं 85 वीडियोस को आप लोगों को देखना है।
वैसे PCS PRE में इकोनॉमी से स्टैटिक पोर्शन तो कम ही पूछता है, ज़्यादातर जो स्कीम होती हैं करंट न्यूज में होती हैं उन्हीं से क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर भी हमें इकोनॉमी का स्टैटिक पोर्शन तो सीखना ही है। अस्सी पचासी वीडियो देखने में तो ज़्यादा लग रहे हैं, पर कोई दिक्कत नहीं है, छः सात दिन बैठेंगे रगड़ देंगे।
ठीक है, इतना क्लियर है। तो सब्जेक्टिव हम लोग पटेल साहब के वीडियो से तैयार कर लेंगे और एम घटना चक्र से कर लेंगे। और बाकी जो क्वेश्चंस आते हैं वो करंट बेस्ड रहते हैं, तो वो करंट तो हम लोग पढ़ेंगे ही। चलिए यहाँ पे एनवायरनमेंट देख लीजिए। एनवायरनमेंट के लिए जो मेंस में फॉलो करना है वही प्री में फॉलो करना है। दृष्टि आई की किताब आती है एनवायरनमेंट की, वही ले लेना है और इसी को तैयार कर लेना है। इंग्लिश मीडियम में भी आती है, हिंदी मीडियम में भी आती है। और जो लोग शंकर आई के नोट्स फॉलो पहले से करते आए हैं वो करते रहें, कोई दिक्कत नहीं। चूँकि दृष्टि आई का जो मटेरियल है वो हिंदी बेल्ट के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए एक ऑथेंटिक मटेरियल है, तो इसलिए दृष्टि आई को हम लोग थोड़ा ज़्यादा फॉलो करते हैं। ठीक है, सब्जेक्टिव दृष्टि आई बुक से कंप्लीट और एम घटना चक्र से। एनवायरनमेंट का जो घटना चक्र होगा उससे लगा लेंगे। यूपी स्पेशल से जो क्वेश्चन आएंगे बस घटना चक्र से हम लोग को प्रैक्टिस कर लेना है और कुछ भी नहीं पढ़ना है। बाकी जो यूपी स्पेशल से मेंस के क्वेश्चंस बनते हैं तो मुख्य परीक्षा वाले वीडियो में हम लोग चर्चा कर लिए हैं उसका। ठीक है, तो ये तो स्टैटिक पोर्शन था जो हम लोगों को पढ़ना है। इसके अलावा current affairs, test series exam से पहले हम लोग करेंगे, इकोनॉमिक सर्वे और बजट, ये सब चीज़ें भी हम लोगों को देखनी होती हैं। करंट अफेयर्स घटनासार से तैयार करना है या फिर आई दृष्टि से तैयार करना है। आई दृष्टि एग्जाम से पहले ही आती है, प्री के एक महीने पहले ही आती है, लेकिन घटनासार हर दो महीने पे मिल जाएगी। ये बाई मंथली छपती है। बाई मंथली के अलावा ये हाफ ईयरली भी छापते हैं और फिर ईयरली भी प्रिंट करते हैं एग्जाम से पहले, प्री से पहले ईयरली भी आ जाती है। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना कि UPPCS PRE के लिए तो हम लोग करंट अफेयर्स घटनासार को फॉलो कर रहे हैं या फिर आई दृष्टि को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन मेंस के लिए दृष्टि की जो मंथली मैगजीन आती है उसको फॉलो करने के लिए रिकमेंड किया था वीडियो में। ये जो दृष्टि आई की मंथली मैगजीन है इसमें से आपको आर्टिकल्स पढ़ना है, आर्टिकल्स को पढ़ पढ़ के उसकी सिनॉप्सिस बनाना है जो मेंस में काम आएगा। अगर डेली बेसिस पर न्यूज़पेपर से आर्टिकल नहीं पढ़ रहे हैं तो फिर मंथली मैगजीन फॉलो करना पड़ेगा ना, तो आप इसको फॉलो कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आर्टिकल एडिटोरियल तो पढ़ना ही पढ़ना है, तभी बुद्धि खुलेगी, ये जान लीजिए। ठीक है, तो यहाँ तक अभी पेपर वन का सीन था। सी सेट के बारे में हम लोग चर्चा कर लिए कि इसमें जो भी सेक्शन आपका वीक है आपको काम करना है उस पर। अगर रीजनिंग की बात करें तो हो सकता है किसी पर्टिकुलर टाइप का रीजनिंग का क्वेश्चन आपको नहीं आता हो, तो आप उसको प्रैक्टिस कर लीजिए, उस पर बहुत सारे क्वेश्चंस लगा लीजिए। जैसे दिन वाला क्वेश्चन आता है कि 25 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ये दिन था, तो फलानी डेट को कौन सा दिन होगा या फलाने ईयर में कौन सी डेट को कौन सा दिन होगा, इस तरह का क्वेश्चन आता है। अगर वो आपसे नहीं बनता है तो आप उस पर आठ दस सवाल लगा लीजिए, हो जाएगा, फिर कभी नहीं भूलेंगे। उस तरह के सवाल आपको किसी भी रीजनिंग की किताब में मिल जाएंगे। आपके साथ तैयारी कर रहे होंगे ना लड़के जो एसएससी वाले होंगे, हो सकता है आपका रूममेट ही एसएससी की तैयारी कर रहा हो, तो एसएससी वाले से पूछ लेना, उनके पास तो मटेरियल बहुत अच्छा खासा रहता है इन सबका। सी सेट में तो आप यही मान के चलिए, ये उनके लिए बोल रहा हूँ जिनका सी सेट वीक है या फिर इस बार उनको दिक्कत हो गई है, क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं, तो उनके लिए तो ये बहुत बड़ा चैलेंज है ना।
बाकी जो टेक्निकल फील्ड के हैं या फिर साइंस बैकग्राउंड के हैं उनको नहीं दिक्कत है। सी सेट का सबसे बड़ा चैलेंज है कम्युनिकेशन वाला पार्ट। मैं कोशिश करूंगा कि अगर इसका मटेरियल मिल जाता है तो मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा। और आयोग के द्वारा जितने भी प्रकार के सी सेट में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, मैं हर एक टाइप के प्रश्न पर वीडियो बना दूंगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। सी सेट में एक टेबल वाला क्वेश्चन आता है, नंबर सिस्टम वाला, यहाँ पर नंबर लिखे रहते हैं, एक में क्वेश्चन मार्क लिखा रहता है, यहाँ पे क्या आएगा ये सब पूछता है। एक बार आप 20 क्वेश्चन लगा लिए ना इस तरीके के, तो आपको पता चल जाएगा कि इसमें किस किस तरीके से लॉजिक लगते हैं, तो आपको वहाँ पे सोचना नहीं पड़ेगा जल्दी और आप इजीली कर ले जाएंगे। बहुत से लोगों के लिए ये क्वेश्चन बहुत ईजी हो सकता है, लेकिन बहुत के लिए तो कठिन भी है ना, ठीक है। तो ये इतनी बातें थी। एक बात और आपको बता देना चाहता हूँ कि मेरा रोल यहाँ पे क्या है, मैं आपको क्या क्या प्रोवाइड करा सकता हूँ। तो देखिए साहब लोग जो पहले से जुड़े हैं वो तो समझ ही रहे हैं, जान रहे हैं कि समय बहुत लिमिटेड रहता है और उसी लिमिटेड समय में जितना हमसे हो सकता है मैं उतना कोशिश करता हूँ करने की। तो मेरी तरफ से आपको सी सेट में कोई दिक्कत नहीं होगी। करंट अफेयर्स में आपका तैयार करता रहूँगा। प्री के लिए जो टेस्ट सीरीज हम लोग करते हैं ये भी करेंगे। इस बार भी कोशिश करेंगे कि दृष्टि आई इसको पूरा कंप्लीट कराएं हम। इस बार की तरह आपको बीच में आधा अधूरा ना छोड़ें। और इन सभी के साथ हर सब्जेक्ट का जो घटना चक्र एम सी क्यू प्रीवियस पेपर है, घटना चक्र पूर्वावलोकन है, इस पर हम लोग डिटेल से डिस्कस करेंगे, डिटेल से एम सी क्यूज़ तैयार करेंगे, ठीक है। ये इतना मेरा रोल रहेगा। तो फिलहाल अभी जो मेरा समय का दायरा है उसमें तो मैं बस अभी आपको यही सब प्रोवाइड करा पाऊँगा, ठीक है। ठीक है, तो हो जाएगा ना। अब 2023 के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं, आप लोगों को विशेष ध्यान रखना है कि इस बार जो आप लोग तैयारी करें वो प्लीज़ कंबाइंड वे में तैयारी करें, मेंस और प्री को साथ में लेके चलें। ऐसा नहीं करना है कि साल भर प्री का ही पढ़ रहे हैं, मेंस आपने पढ़ा ही नहीं। अगर ऐसा करेंगे तो आप उसी साइकिल में फंसने वाले हैं जिसमें लगभग हर लड़का फंसा हुआ है। आपको दोनों की तैयारी, मेंस और प्री की तैयारी एक साथ लेके चलना है। आप इतना ज़रूर कर सकते हैं कि आप 70% मेंस के लिए समय दें और 30% प्री के लिए समय दें। बाकी जब प्रीलिम नज़दीक आ जाएगा तो प्रीलिम से तीन महीने पहले पूरा समय प्रीलिम पे दिया जाएगा। लेकिन आप लोग अभी प्लीज़ सात से आठ महीना सेवेंटी थर्टी का रेशियो बनाएं या फिर एट्टी ट्वेंटी का रेशियो बना सकते हैं। ट्वेंटी परसेंट जो समय दे रहे हैं प्रीलिम के लिए, इसमें एम सी क्यूज़ ही तो लगाने हैं ना, बाकी जो टेक्स्ट बुक है प्रीलिम के लिए वो तो लगभग मेंस की जो टेक्स्ट बुक है वही पढ़ना है, बहुत ज़्यादा फ़र्क है नहीं। आप अपना एट्टी परसेंट टाइम मेंस पे लगा दीजिए, फिर देखना आप सात आठ महीने में आपका कॉन्फिडेंस लेवल कहाँ पहुँचता है। ठीक है, तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में भूगोल के घटनाचक्र पूर्वावलोकन के साथ। चलते हैं फिर, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का।